नमस्कार दोस्तों, मैं गौतम सिंह Gokul classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज आपके लिए लेकर आया हूं स्टेनोग्राफर कैसे बने, स्टेनोग्राफर बनने के लिए QUALIFICATION क्या है, इसके बारे में आपको बताने वाला हूं इस वीडियो में। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे पहले और बेल आइकन दबा दे ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। चलिए दोस्तों, आपको हम बताते हैं स्टेनोग्राफर कैसे बने और स्टेनोग्राफर बनने के लिए QUALIFICATION क्या चाहिए, कैसे आपको जॉब मिलेगा, इसके बारे में आपको बताऊंगा। स्टेनोग्राफर कैसे बने। स्टेनोग्राफी एक लैंग्वेज है, भाषा है। इस लैंग्वेज को कोडिंग लैंग्वेज या शॉर्ट हैंड भी कहा जाता है। इसमें किसी स्पीच को शॉर्ट में लिखना सिखाया जाता है। इसका प्रयोग करने वाले व्यक्ति को स्टेनोग्राफर कहा जाता है। सरकार के लगभग सभी विभाग में स्टेनोग्राफर की आवश्यकता होती है। सरकारी विभाग में स्टेनोग्राफर पद पर नियुक्ति कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा की जाती है। स्टेनोग्राफर क्या है? वह व्यक्ति जो शॉर्ट हैंड की सहायता से किसी व्यक्ति के द्वारा दी जा रही स्पीच को कम समय में उसी प्रकार लिखने की क्षमता रखता है। कहने का मतलब है दोस्तों, कोई अगर स्पीच बोल रहा है और उसको शॉर्ट हैंड में लिखने की क्षमता जो रखता है उसे स्टेनोग्राफर कहा जाता है। एक स्टेनोग्राफर को न्यायालय, समाचार पत्र, सरकारी संस्थाओं में बोले गए शब्दों को टाइपराइटर की सहायता से तेज गति से लिखना होता है। योग्यता क्या चाहिए स्टेनोग्राफर के लिए, उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। स्टेनोग्राफर पद पर नियुक्ति के लिए अभ्यर्थियों को किसी भी संकाय में मान्यता प्राप्त संस्थान से स्नातक यानी ग्रेजुएशन जो है परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए। शॉर्ट हैंड सीखने के लिए विद्यार्थियों को इंटरमीडिएट की परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए। स्टेनोग्राफर कैसे बने? स्टेनोग्राफर बनने की प्रक्रिया दो चरणों में पूरी होती है, जो आपको इस प्रकार से चलिए बताते हैं आगे। प्रथम चरण पहला क्या है कि इसके अंतर्गत आपको स्टेनो टाइपिंग सीखना होगा। टाइपिंग सीखने के लिए आप पॉलिटेक्निक या आईटीआई संस्थानों में प्रवेश प्राप्त कर सकते हैं। आप निजी संस्थान से भी टाइपिंग सीख सकते हैं, परंतु वह सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त होना चाहिए। जहां से भी आप टाइपिंग सीखें वो सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान होना चाहिए।
द्वितीय चरण दूसरा क्या है आपको बताते हैं। देखिए, इस चरण में आपको स्टेनो टाइपिंग सीखने के बाद इसी गति को बढ़ाना होगा, मतलब आपको स्पीड को बढ़ाना होगा। आपकी टाइपिंग स्पीड हिंदी भाषा में 80 शब्द प्रति मिनट यानी कि 80 वर्ड लिखने में आपको एक मिनट लगना चाहिए और अंग्रेजी भाषा में 80 शब्द प्रति मिनट होना चाहिए। स्टेनोग्राफर की पद पर चयन के लिए टाइपिंग मुख्य भूमिका निभाती है। आपको तैयारी कैसे करें इसका? स्टेनोग्राफर बनने के लिए आपको कर्मचारी चयन आयोग की द्वारा आयोजित होने वाली परीक्षा को उत्तीर्ण करना पड़ता है आपको। इसके लिए आप तैयारी कैसे कर सकते हैं, चलिए आपको बताते हैं। परीक्षा की तैयारी के लिए आपको सबसे पहले कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा आयोजित होने वाली परीक्षा का पाठ्यक्रम और परीक्षा पैटर्न को समझना होगा आपको। देखिए, जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग, सामान्य जागरूकता, अंग्रेजी भाषा और कॉम्प्रिहेंशन, आपको इन विषयों का सही से अध्ययन करना होगा। यदि आप परीक्षा में उत्तीर्ण हो जाते हैं तो आपको टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। यदि आप टाइपिंग टेस्ट में भी उत्तीर्ण हो जाते हो तो आपको स्टेनोग्राफर पद के लिए नियुक्ति पत्र जारी कर दिया जाता है। और दोस्तों आपको देखिए बताते हैं, सबसे पहले जो आयोजित होने वाली परीक्षा के प्रश्न पत्र को आपको हल करना होगा। जो पहले परीक्षा सब हो जाती हैं उन पेपर को आप हल करें, यह आपको मार्केट में आसानी से प्राप्त हो जाएगा। इनको हल करने से बाद आपको परीक्षा में पूछे जाने वाले प्रश्न विषय में संपूर्ण जानकारी प्राप्त हो जाएगा। इस प्रकार से आप परीक्षा के अनुरूप अपनी तैयारी कर सकते हैं। तो दोस्तों सैलरी क्या होती है? एक स्टेनोग्राफर का वेतन पाँच हज़ार दो सौ से लेकर बीस हज़ार दो सौ और ग्रेड पे छब्बीस सौ के मध्य में होता है। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन दबा दे ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। थैंक यू दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।